दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों मार्केट में कल कहाँ मोमेंटम हो सकता है, उसके पीछे लॉजिक क्या है, चलिए चार्ट के ऊपर चलते हैं और देखते हैं कि क्या हो सकता है। देखिए यहाँ पर मार्केट अगर आप देखें तो दो दिन मार्केट एक रेंज में था, पहला दिन, दूसरा दिन, उसके बाद ये रेंज तोड़ी। इस दिन जो मैंने वीडियो बनाया था, मैंने आपको बताया था कि मार्केट अगर इस रेंज के नीचे जाता है या इस रेंज के नीचे जाता है, ऊपर जाता है, तो आपको एक बहुत अच्छा मूव देखने को मिलेगा। और जैसे ही इस रेंज के नीचे गया, हमारा अगला लेवल 18,506 वाला आ गया। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, सपोर्ट किया और दोबारा मार्केट गया तो उसी लेवल तक गया जो मैंने आपको लेवल ड्रॉ करके दिया था। आप देखिए यहाँ पे मल्टीपल टाइम रेजिस्टेंस है और यहाँ से फिर अगेन मार्केट नीचे इस लेवल तक आया, इसके नीचे गया, यहाँ पर फिर सपोर्ट लेके मार्केट लगभग उस लेवल तक गया। तो ये जो LEVELS हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आपको केवल ये समझना है कि इन LEVELS पर ट्रेड कैसे करना है, और मैं आपको लगातार इन वीडियोस में बताता हूँ कि इन LEVELS पे आपको ट्रेड कैसे करना है। मैंने आपको लेवल सप्लाई जोन के लिए भी आप लोगों को एक वीडियो दिया था जिसमें मैंने आपको बताया कि आप डिमांड और सप्लाई जोन को कैसे ड्रॉ कर सकते हैं और उसके ऊपर और नीचे कैसे ट्रेड कर सकते हो। तो अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर आप इसको वीडियो को देख लीजिएगा चैनल पर जाकर, नहीं तो मैं आई बटन में भी आपको इस वीडियो को दे दूंगा। अब बात करते हैं कि कल, कल मार्केट में कहाँ मोमेंटम हो सकता है। अब समझने वाली बात क्या है, समझने वाली बात यह है कि मार्केट इधर दो दिन रेंज में रहा, इधर भी दो दिन मार्केट रेंज में रहा, ये दो दिन निकल गए, ये दो दिन निकल गए। अब अगर मार्केट दोबारा इस रेंज में वापस आता है तो इसका मतलब ये हुआ कि मार्केट में ऊपर जाने का पोटेंशियल ज़्यादा है और मार्केट दोबारा से इस रेंज में नहीं आता है और मार्केट इस रेंज को ब्रेक कर देता है। तो जैसे ये ऊपर गया था ना तेजी से, ऐसे ही मार्केट तेजी से नीचे आ सकता है, ऐसे ही मार्केट तेजी से नीचे आ सकता है। तो आपको देखने वाली बात है कि यहाँ पे मार्केट को किस तरह से ट्रेड करना है। एस जी एक्स निफ्टी बता रही है कि मार्केट गैप अप खुल सकता है। अगर मार्केट गैप अप खुलता है और 18,580 के ऊपर सस्टेन हो जाता है तो फिर ये मार्केट में एक बड़ा मूवमेंट दे सकता है। तो हम लोगों को ध्यान देना है, अगर एस जी एक्स निफ्टी की बात करें तो एस जी एक्स निफ्टी के अकॉर्डिंग मार्केट इसके ऊपर खुलना है। तो अगर इस लेवल के ऊपर खुलता है और मार्केट थोड़ी देर सस्टेन करता है, 10 से 15 मिनट सस्टेन करता है और फिर ऊपर की तरफ चलना शुरू करता है, तो इसका मतलब है कि मार्केट अब 19,000 लेवल तक जा सकता है।
और मार्केट ऊपर खिलने खुलने के बाद अगर मान लो नीचे आ जाता है तो इसका मतलब है कि या तो मार्केट इस रेंज में दोबारा जाएगा या मार्केट नीचे की तरफ जाएगा। तो ये जो मैं बोलता हूँ ना, इन चीज़ों को आप नोट करके रखिए, आपकी ट्रेडिंग में आसानी होगी। तो आपको ट्रेड कहाँ बनाना चाहिए, क्योंकि मार्केट गैप अप खुलने वाला है, तो 18,580 के ऊपर आपको ट्रेड बनानी है। तो आप बाई कहाँ करेंगे निफ्टी को? निफ्टी को आप बाई करेंगे 18,580 के ऊपर बाई करेंगे। स्टॉप लॉस कहाँ डालेंगे? 18,550 का स्टॉप लॉस डालेंगे। टारगेट क्या निकल कर आएगा? टारगेट आपका निकल के आएगा अठारह हज़ार सिक्स फोर्टी पहला टारगेट जो मैं आपको ये दिया हूँ लेवल 640 पहला टारगेट आएगा और दूसरा टारगेट आएगा अठारह हज़ार सात सौ रुपये का। तो ये दो टारगेट के लिए आप निफ्टी में ट्रेड करके चल सकते हो, ठीक है। अब मैंने आपको जो ये वीडियो दिखाया था अभी, इस वीडियो में मैंने आपको डिमांड और सप्लाई जोन बताया था। एक बार मैं फिर आपको बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पर, देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, मल्टीपल टाइम मार्केट यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, यहाँ पर रेजिस्टेंस, और यहाँ से लेके यहाँ तक आप देखेंगे ये विक वाला एरिया है, ये विक वाला एरिया है, ये देखिए ये विक वाला एरिया। तो अगर हम यहाँ पर इस जोन को बनाना चाहें तो हम कैसे बना सकते हैं, उस चीज़ को समझिएगा। मैं आपको एक जोन बना के दिखा रहा हूँ आपको, जिससे आइडिया लगेगा कि मार्केट को मुझे किस तरह से देखना है। अब देखिए यहाँ से लेके और यहाँ तक, है, यहाँ तक ये जोन है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर आपने 18,580 के ऊपर बाई किया है, मार्केट ऊपर सस्टेन कर रहा है, तो इसका मतलब है कि मार्केट ऊपर की तरफ जा सकता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा भी तो हो सकता है कि मार्केट गैप अप खुलने के बाद यहाँ पर आके इस तरह से एक कैंडल बना दे, शूटिंग स्टार टाइप की। अगर इस तरह से कोई शूटिंग स्टार टाइप की कैंडल आपको मार्केट बना देता है गैप अप खुलने के बाद, तो इसका मतलब ये थोड़ी है कि मार्केट 18,580 के ऊपर निकल गया, आप आंख बंद करके बाई कर लोगे ना। आपको वेट करना है, अगर 18,580 के ऊपर सस्टेन करता है तभी बाई करना। अगर यहाँ पर ये 15 मिनट की कैंडल शूटिंग स्टार बना देता है तो इसका मतलब है कि ये जो रेंज है, ये रेंज एक्चुअली में जोन है। कौन सा जोन है? सप्लाई जोन है। इसका मतलब है यहाँ पर अगर गैप अप खुलने के बाद सप्लाई आती है और मार्केट नीचे जाता है तो आप यहाँ पर इसको सेल भी कर सकते हैं। तो सेल के लिए भी मैं आपको एक दे देता हूँ पोजीशन, 18,560 के नीचे सेल करना है, स्टॉप लॉस डालना है 18,590 का, और जो टारगेट निकल कर आएगा वो आएगा, पहला टारगेट आएगा 18,500 का, दूसरा टारगेट आएगा अठारह हज़ार तीन सौ, अठारह हज़ार एक सेकेंड, 383 का, अठारह हज़ार थ्री एट्टी थ्री का आपको ये टारगेट मिलेगा। मतलब सीधी से 560 को ब्रेक करेगा तो ये 506 लेवल तक आएगा, 506 को ब्रेक करेगा तो पहले ये 445 भी आएगा। तो यहाँ पे आप 18,445 का लेवल भी लिख सकते हो। और जब इस लेवल को ब्रेक करेगा तो मार्केट यहाँ तक भी आ सकता है। तो ये बाई का लेवल हो गया, ये सेल का लेवल हो गया। चूंकि S G X Nifty gap up दे खुलने का संकेत दे रहा है, इसलिए मैं आपको ये ऊपर के लेवल ही दे रहा हूँ, नीचे के लेवल नहीं दे रहा हूँ, क्योंकि मार्केट खुलना कहाँ है, ऊपर खुलना है। ठीक है, सेम इसी तरह अगर हम बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी को अगर हम खोलें तो बैंक निफ्टी में ये कंडीशन है, अगर निफ्टी गैप अप खुलेगा तो बैंक निफ्टी भी गैप अप खुलेगा और बैंक निफ्टी भी 100 से 150 पॉइंट ऊपर खुल सकता है, यानी 44,000 के आसपास खुल सकता है। अगर मार्केट 44,000 के आसपास खुलता है तो आप बड़े ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर मार्केट, अब देखिए ऊपर खुलेगा तो हमें सपोर्ट ढूंढना है, तो सपोर्ट के लिए अगर हम एक लाइन और ड्रॉ करें आपको, तो ये लाइन आती है सपोर्ट के लिए, ये लाइन आती है सपोर्ट के लिए। मतलब अगर मार्केट गैप अप खुल जाता है, गैप अप खुल जाता है और यहाँ कहीं पे सपोर्ट लेता है तो ऊपर चलता है, तो आप यहाँ पर बाई कर सकते हैं या फिर 44,162 पे। तो आप दो जगह इसको बाई कर सकते हैं। बाई नंबर वन कहाँ पर करेंगे, अगर मार्केट 44,162 के ऊपर सस्टेन करता है तो यहाँ पर आप बाई करेंगे, एसएल डालेंगे 44,100 का एसएल डालेंगे और जो टारगेट आएगा आपका निकल के वो आएगा 44,270 और दूसरा टारगेट आएगा 44,447 का। इन दो टारगेट के लिए आप बाई नंबर वन को चूज कर सकते हो कि अगर मार्केट गैप अप खुलता है और इस लेवल के ऊपर सस्टेन करता है तो। अगर मार्केट ज़्यादा गैप अप नहीं खुले या गैप अप खुलने के बाद इस लेवल पर सपोर्ट ले तो आप यहाँ पर भी बाई कर सकते हो, यानी बाई नंबर टू, दो नंबर आप कहाँ पर बाई कर सकते हो, 43,982 पर भी बाई कर सकते हो। ऐसे लगाओगे 43,910 का और जो टारगेट निकल कर आएगा तो पहला टारगेट तो हो जाएगा 44,162, 44,162, दूसरा टारगेट हमारा यही रहेगा 44,270 और तीसरा टारगेट जो होगा वो होगा 44,447 का। तो इन तीन टारगेट के लिए आप बैंक निफ्टी को बाई करके चल सकते हो। सेल आपको तभी करना है जब बैंक निफ्टी 43,839 के नीचे आए, यानी आपको सेल कहाँ करना है बैंक निफ्टी को 43,839 के नीचे सेल करना है। एसएल डालना है 43,910 का आपको एसएल डालना है और टारगेट जो आपका आएगा वो आएगा 43,750 पहला टारगेट है, 43,609 का दूसरा टारगेट है, बल्कि 617 आप ले सकते हैं, 617 का आपका दूसरा टारगेट है। और तीसरा टारगेट आपका 43,357 का है। तो इन तीन टारगेट के लिए आप यहाँ पर बाई करके सेल करके चल सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आप निफ्टी के LEVELS अपने चार्ट पर ड्रॉ कर लीजिएगा और ड्रॉ करने के बाद आप इन LEVELS को दिए गए LEVELS के अकॉर्डिंग ट्रेड कर सकते हैं। और अभी तक आपने अगर TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया तो TELEGRAM CHANNEL का लिंक वीडियो के DISCRIPTION में है और YOUTUBE CHANNEL भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो। इसी के साथ वीडियो समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।